हेलो गाइज दॉक्टर दिविन राटोर यह वैलकम टू मॉडर्ण हेल्थ और नूट्रिशन और आज हम बात करेंगे और किलो माइगरेन के बारे में उसके क्या कारण हो सकते हैं उसके बारे में माइगरेन के ओपर यह बनाई है और उसके लिए वाली सिच्वेशन काफी पैनिक ही होती है बहुत ज़्यादा उसके उस थाएग पर घबर जाता है तो general क्या symptoms आते हैं उसके बारे में आपने चाचा करते हैं तो ocular migraine से पता चल रहा है कि eyes से related है और इसके अंदर patient को एक zigzag line दिखती है shimmering vision दिखती है जो बिल्कुल blind spot means अगर आप एक जगह देखोगे तो उसके अंदर मतलब एक zigzag zigzag line दिखेगी और बिल्कुल blind spot मतलब कुछ area of your vision आपका temporary loss हो जाएगा ठीक है कुछ समय के लिए हो सकता है आपको 10 मिनट से लेकर एक गंटे तक के लिए वह loss हो जाएगा तो वह वाली condition में क्या होता है कि जो patient होता है काफी जादा घबरा जाते हैं बहुत panic वाली condition हो जाती है तो वह वाली condition यह होती है उस वाली condition को हम oculomigraine गोलते है यह oculomigraine इसलिए का जाता है क्योंकि यह बिना किसी other other symptoms के साथ नहीं मिलती है यह कि जो classic migraine होता है आपको headache के साथ मिलेगा vomiting आपको मिलेगी nausea मिलेगा लेकिन oculomigraine में इस तरह के symptoms नहीं मिलते हैं generally इसके औरा आने का भी तरीका जो अलग रहता है औरा जो oculomigraine का आता है उसके अंदर patient को brain fogginess लगती है dizziness लगती है और उसको थोड़ा unrealistic सा लगता है और फिर उसको eyes related symptoms start हो जाता है तो oculomigraine is different to general migraine अब चीज आती है कि क्या difference है between oculomigraine और headache वाला जो migraine होता है तो उसमें यह difference है कि oculomigraine में किसी भी तरह का pain नहीं होता painful situation बिल्कुल नहीं है जैसा कि मैंने पिछले figure में बताई पिक्चर में बताई कि oculomigraine में patient को किस तरह से दिखता है partially weasel loss हुआ patient उस टाइम पर बहुत ज़्यादा घबरा जाता है जबकि normal migraine में इसा नहीं होता normal migraine में उसे vomiting वाली feeling आई nausea हुआ थोड़ी घबराट हुई fatigness हुई और फिर उसको followed by headache ठीक है headache के साथ उसको nausea vomiting होती ही patient इतना ज़्यादा panic नहीं करता क्योंकि उसे उस तरह के symptoms मालूम रहते हैं लेकिन ocular वाली condition में यह होता है कि patient बिल्कुल completely detached हो जाता है बाहर के environment से जिसकी वज़े से वह काफी ज्यादा परेशान हो जाता है ठीक है अब इसके trigger के बारे में बात करते हैं कि इसके causes क्या होते हैं trigger तो generally causes और trigger normal migraine और ocular migraine की simple ही रहते हैं ज्यादा ऐसा कोई different नहीं रहते हैं लेकिन ocular migraine में के triggers जो रहते हैं सबसे main trigger उसका होता है stress और sleep deprivation ठीक है अगर आप काफी लंब किसी चीज की आपको anxiety है या फिर anxiety related अगर आपको disorder है अगर आपको कुछ panic related disorder है तो उस वाली condition में ocular migraine मिलने की संभावना बढ़ जाती है ocular related symptoms मिलते हैं टोनों eyes में मिलते हैं अगर one eyes में मिलता है तो उसे retinal migraine गोपन ठीक है तो retinal migraine is a different thing लेकिन ocular migraine में मिलता है थोड़ा blind spot मिलता है जिग-जग shimmer vision मिलता है जिसकी वज़े से पेशेंट उस चीज को काफी मतलब सोचता है कि जल्दी से जल्दी वह चीज हट जाए अब इसके और क्या कारण होते हैं तो ज्यादा sugar product लेना या फिर ऐसा कुछ लेना जिसकी वज़े से blood pressure आपका high जाए एकदम से जैसे caffeinated products हो गया energy drinks हो गया चौकलेट्स हो गया एज़ चीज हो गया यह कुछ products होते हैं MSG नेचुरल जो एक artificial preservatives होते हैं वह भी oculomigraine को trigger करते हैं लंबे समय तक आप भूके हो ठीक आपने कुछ खाना नहीं खाया है और एकदम से आपका blood sugar level drop हुआ तो उस कारण से भी oculomigraine trigger हो सकता है next thing इसमें आती है कि अगर आपने आपकी नींद जो रहती है sleep deprivation बहुत ज्यादा मिलता है तो sleep deprivation वाले patient में भी oculomigraine काफी ज्यादा मात्रा में देखने को मिला है काफी ज्यादा patient मेरे पास जितने गया है maximum number of patient में sleep deprivation और stress ज्यादा मिला oculomigraine को अब इसको treat करना क्यों जरूर यह first thing अगर आपको oculomigraine का trigger हो रहा है यह depend करता है कि आपको कितने time में trigger हो रहा है one month two month three month यह फिर हर दूसरे तीसरे दिन ठीक है यह depend करता है frequency आपके oculomigraine की severity पर ठीक है तो अगर आपको बहुत ज्यादा frequent हो रहा है तो जरूरी है कि आप इसका proper treatment लें आपका proper body check-up करवाएं और उसके recording treatment लें causes मैंने आपको बताया दिये हैं इसके general causes obviously migraine से related रहते हैं stress हो गया sleep deprivation हो गया लेकिन कुछ causes अगर देखे जाए तो brain से related भी मिलते हैं यह depend करता है case to case अगर बहुत ज़्यादा frequent हो रहे हैं और normal medications और normal जो हमने management के बारे में बताऊंगा मैं आपको आगे अगर वो करने के बाद भी अगर ठीक नहीं हो रहा है तो फिर proper इसका investigation ज़रूरी है ठीक है तो अब किस तरह से हम risk factors को किस तरह से कम कर दें सबसे पहले stressful stress bursting exercise करो आप running करो walking करो ठीक है और अगर आपको ocular migraine वाला अगर आपको एक attack आया है ocular migraine attack आया है तो सबसे पहले आप जहां पर भी हो वहां पर अगर आप घर पे हो तो obviously बहुत अच्छी बात है आप घर पे light बंद करके कम अंदरे कमरे में थोड़ी देल के लिए लेट जाए और सर पर थोड़ा ठंडा कपड़ा रख ल आप कई पर जा रहे हो ड्राइब कर रहे हो तो थोड़ी देर के लिए ड्राइब रोग दीजिए थोड़ी देर के महीं पर आप रेस्ट कर लीजिए आखे बंद करके थोड़ी देर के लिए उस चीज को जाने दीजिए तो कम से कम 30 मिनट से लेकर आदे गंटे 30 मिनट से ल और इसे ही तर साथ में जो हुमेपतिक मेडिकेशन्स रहती हैं अगर कम होते जाएंगे तो in future आने वाले जो problem है आपको और जो उसकी severity हो भी धीरे-धीरे कम होती जाएगे ठीक है तो सबसे पहले जो मैंने आपको general management है उसे पर जरूर फोकस करिएगा वगर वो आपने properly ठीक कर लिया तो काफी हद तक आपकी ocular migraine से related complaint चले जाएगे ठीक है next thing यह आती है कि इसको treatment और क्या क्या treatment है इसके options तो general जो migraine से related treatment रहता है वही treatment हमें opt-out करना पड़ता है ocular migraine में भी और patient को बिलकुल counselling करना पड़ती है ताकि वह उस वाली condition पर ज्यादा घबराए नहीं क्योंकि यह वाली condition कोई danger नहीं रहता है क्योंकि कई बार लोग इसको stroke या फिर other disease से resemble करने लग जाते हैं तो वह का मतलब इतनी problem नहीं रहती है तो घबराना नहीं है इस symptoms क जाने देना है इसके बारे में ज्यादा सोचना नहीं है symptoms चले जाए then you can go your daily routine ठीक है go for a daily routine बट लेकिन अगर वह आपकी daily life style में काफी इंटरफेर कर रही है तो फिर आप जरूर डॉक्टर से सला ले परांबर्ष ले जो भी आपके primary health care provider है जनरली बहुत सारे डॉक्टर से इस चीज़ को नहीं समझ पाते हैं तो आप किसी अच्छे neurologist से मिल सकते हो या फिर डॉक्टर से किसी अच्छे डॉक्टर से आप और किसी अन्य डॉक्टर से आप सला ले सकते हो ठीक है तो यह था ocular migraine पर मेरा view hope so मैंने बहुत कुछ को दूर कर सकते हो और किस तरह से आप आगे की lifestyle को proper और माइगरेन फ्री रख सकते हो ठीक है तो आप जरू कमेंट करिए ठीक है और कोई भी कोश्चन को आप कमेंट सेक्शन में पूछ लीजेगा ठीक है और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें बैल आइकोन दबाओ ताकि जब भी हम live questions asking जब भी आप करें तब हम आपको notification आजाए ठीक है और वीडियो को like करें share करें ठीक है